जय श्री राधे राधे। नमस्कार दोस्तों, DREAMEASYWITHKUSUM में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज फिर मैं आ गई हूँ न्यू वीडियो न्यू रेमेडी के साथ। तो ये न्यू रेमेडी हम कैसे बनाने वाले हैं, कैसे हमें इसको इस्तेमाल करना है, आज मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताऊंगी। आज की वीडियो बहुत यूजफुल होने वाली है। अगर दोस्तों आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस ज़रूर करिएगा ताकि आने वाली वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए। आज ये जो रेमेडी हम बनाने वाले हैं, सिर्फ सिर्फ इसको हम किचन के सामान से बनाने वाले हैं जो हमारे किचन में इस्तेमाल होती हैं। और वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा, नहीं तो आपको पता नहीं चल पाएगा मैंने इसको किस तरह से बनाया है और इसको किस तरह से हमें इस्तेमाल करना है। तो इस तेल को बनाने में मैं पहले मैंने इस्तेमाल किया है, उसके बाद मैं आपको बना के दिखा रही हूँ। तो हम कैसे बना रहे हैं, सबसे पहले हमने लिया है करी पत्ता, इसको धो के रख लिया था। एक मीडियम साइज का लिया है प्याज और एक बड़ा टुकड़ा अदरक का, दो आंवला और इसी के साथ मेथी दाना एक चम्मच। तो बनाना शुरू कर लेते हैं और इसको हमने काट के रख लिया है, अदरक को, प्याज और आंवले को, और करी पत्ता भी तोड़ के रख लिया था। तो इसको बना रहे हैं हम नारियल के तेल में, आप इसको सरसों के तेल में भी बना सकते हैं। तो सरसों के तेल में भी बहुत ही अच्छा बनता है। मैं सरसों के तेल में इसलिए नहीं बना रही, मुझे सूट नहीं करता है। तो ये मैंने जो प्याज काटी थी लंबी लंबी और तेल गरम हो चुका था हमारा, तो तेल ज़्यादा तेज़ गरम हमें नहीं करना है, नहीं तो ये प्याज जो भी चीज़ें हम डालेंगे वो जल जाएंगे और इनका अरक अच्छे से नहीं निकलेगा। इसी के साथ मेथी दाना, तो इन दोनों चीज़ों को अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। तो देख रहे हैं गैस का फ्लेम बिल्कुल ही कम रखना है धीरे धीरे हम, हमें इसको पकने देना है ताकि धीरे धीरे पकेगा तो जो हमने इसमें सभी चीज़ें डाली हैं उनका अर्क अच्छे से इसमें निकल जाएगा। आंवला डाल दिया है, इसी के साथ अदरक डाल दिया है और सभी चीज़ों को कर लेंगे अच्छे से मिक्स। तो देख रहे हैं धीरे धीरे पक रहे हैं, जल बिल्कुल नहीं रहे हैं। बस इसी तरह से हमको इन्हें बीच बीच में चलाते रहना है। इसके साथ डाल देते हैं करी पत्ता। करी पत्ता हमने सबसे लास्ट में क्यों डाला है वो मैं बता रही हूँ आपको, क्योंकि शुरू में डाल देते हैं तो वो थोड़ा सा जल जाता है और उसका रंग अच्छे से नहीं निकलेगा। तो अभी सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए और इनको, इनका अर्क जो अच्छे से निकलेगा, धीमी आंच पर हम इनको पकाएँगे। और ये थोड़ा थोड़ा गल चुके थे तो इसको चम्मच की सहायता से इसको इस तरह से दबा देंगे ताकि जो बाकी अर्क है वो भी सब निकल जाएगा। तो दोस्तों, जो हम ये तेल बना रहे हैं, ये बालों को लंबा, घना और काला बनाता है। ये तेल मैंने खुद इस्तेमाल किया है, तभी मैं आपको इसको बना के दिखा रही हूँ। पहले इस्तेमाल करें, फिर विश्वास करें। तो देख सकते हैं हमारा जो सभी चीज़ों ने अर्क छोड़ दिया है और जो तेल का कलर है वो भी देखो चेंज हो गया है। तो दोस्तों हमारा तेल बन के रेडी हो चुका है, अभी इसको छान लेते हैं। तो हमने छान लिया है और इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो आप चाहे तो प्लास्टिक की शीशी में या फिर आप इसको कांच की शीशी में डाल कर रख सकते हैं। ड्रॉप वाली शीशी लेनी है, वो ज़्यादा अच्छी रहेगी क्योंकि बालों में लगाने के लिए बहुत आसानी से उसमें लग, उससे लग जाता है। और हमारा जो तेल बन चुका है।
तो दोस्तों, मेरी ये रेमेडी आपको कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मैं आपको ऐसी ही नई नई वीडियो के साथ मिलूँगी। तो इसको लगाने का तरीका कैसा है, इसी तरह से हमें इसको लगाना है। बीच से मांग कट करके इसको लगाना है। या अगर ड्रॉप वाली शीशी हम लेते हैं तो उससे अच्छे से लग जाता है। और कटोरी में या किसी चीज़ में ले लेने का कोई फ़ायदा नहीं है, इससे आराम से लग जाता है एक बराबर। तो इसी तरह से हमें उंगलियों की सहायता से इसकी थोड़ा मसाज करनी है। ज़्यादा तेज़ प्रेस नहीं करना है, धीरे धीरे करना है बिल्कुल। तो आगे हमने लगा दिया था, पीछे भी लगाते हैं इसी तरह से। तो दोस्तों ट्राई ज़रूर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी। आपको कुछ टाइम में ही पता चल, फ़र्क पता चल जाएगा। इससे बाल भी सॉफ्ट हो, एकदम मुलायम हो जाते हैं। इस तरह से उंगली की सहायता से हमें इसको धीरे धीरे मसाज करनी है। इस तरह से हथेली की सहायता से, लेकिन ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, धीरे धीरे ही करना है। तो हमारा तेल लग चुका है, फिर मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट।